Hello everyone, Welcome back, आज के इस वीडियो में हम डिसकस करने वाल हैं आपकी chemistry के first chapter का बड़ा ही important topic जिसका नाम आप Oxidation, Reduction, Reaction साथी साथ इसी वीडियो में हम लोग discuss करेंगे Redox Reaction के बारे में भी Distance Redox Reaction, Oxidation and Reduction Reaction बहुत जादा आपके लिए important है सो वीडियो को लास्ट तक देखें और आज आज आप लोग इसको जरूर से जरूर से जरूर से शिक लें आप लोग notes तो बना ही रहे हैं notes में जो कुछ भी आपको बता जाए उसको आप लोग तुरन से तुरन note करके उसको revise करके और उसको learn कर लिया करिये अच्छा एक बात मैं आपको आपके साथ share करके उस्टेंट्स की previous कुछ दिन से आप लोग देख रहे हैं कि मैं आपको science की class प्रवाइड नहीं कर रहा था वहाँ पर थोड़ी सी problem थी लेकिन आप लोगों के इतना सारा comment इतना सारा प्यार देखने के बाद मैं अपने आपको वहाँ पर minus कर रहा हूँ और minus करके आप लोगों से यह वादा करता हूँ कि आज के बाद आप लोगों को दो classes जरूर से जरूर में लेगी science और math की और जल्द ही मैं आप लोगों के लिए test भी plan कर रहा हूँ ठीक है उसके बारे में भी मैं आपको बताऊँगा किस तरीके से आपका test होने वाला है तब तक आप लोग अपना first chapter प्रिपेर करते रहिए ठीक है चलिए हम लोग start करते हैं वीडियो को और समझते इस्ट्रेंट से oxidation reaction क्या होता है तो oxidation reaction की एक simple से जट में देखो oxidation oxygen से बना हुआ है तो कहते हैं ऐसा reaction जिसमें किसी element के साथ oxygen combine होता है तो उसको simple definition बना दिये addition of oxygen and removal of hydrogen ध्यान समझेगा किसी भी reaction में जहां पर oxygen का addition हो या hydrogen का removal हो दोनों एक साथ नहीं होंगे दोनों एक साथ होंगे तब तो वहाँ पर क्या हो जाएगा कुछ और reaction हो जाएगा ठीक है आप क्या बोलने addition of oxygen और removal of hydrogen या तो oxygen का addition हो या hydrogen का क्या हो removal हो इस तरह की reaction को हम क्या बोलते हैं oxidation reaction कहते यहाँ पर definition लिखी हुए आप लोग नोट कर लेंगे addition of oxygen और removal of hydrogen is known as oxidation ठीक है इसका example समझेगा देखो इस्टेंट्स यहाँ पर copper था copper से oxygen ने reaction किया तो क्या बना लिया है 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 यहाँ पर copper oxide क्या बना इस्टेंट्स copper oxide बना है अब देखो इस copper के साथ oxygen नहीं हुआ है तो यहाँ पर आप देखेंगे तो copper के साथ किसका addition हुआ है तो यहाँ पर भी जिंक के साथ कौन आइड हुआ है, यहाँ पर भी addition हुआ है, O2 का means oxygen का, इसलिए इस reaction को भी हम लोग क्या बोलेंगे, oxidation reaction, अब इस reaction की बात करिए, हमारा HCl hydrochloric acid, इसको अगर हम लोग heat करते हैं, गर्म करते हैं, तो H2 plus Cl2 अलग-अलग होता है, अब आप इसलिए यह भी कौन सा reaction है, oxidation reaction है, तो बहुत ही simple सा logic था, क्या होगा, oxygen का addition हो, ग्याक होगा हो, removal up, hydrogen हो, उन दोनों case में जो reaction होगा, उस reaction को हम लोग क्या बोलेंगे, oxidation reaction, बात समझ में भी बहुत ही simple सा definition थी, बहुत ही simple सा example भी हमने हाँ पर दिया है, इसको आप लोग नोट करेंगे, अब हम देखते हैं, reduction reaction reaction, qya हो था, reduction reaction, oxidation reaction, just up audit है, वहाँ पर जो add होता है, वहाँ पर ë होता है, वहाँ ऑर होता है, तो इसकी definition है, addition of hydrogen, वहाँ पर kya था, क्यों क्योंकि oxidation और रिडक्षन सब्सक्राइब के चनरली कनवर्स में हैं ठीक है ऑक्सिडेशन तो लदनी हुद है क्योंकि होगा है इसलिए यहां पर काउ सब्सक्राइब कर रहा है यहां पर क्लोरीन इसके साथ क्लोरीन के साथ है और इंडिशन हो रहा है तो आप लोग समझ गए होंगे क्या होता है और reduction reaction क्या होता है बहुत ही simple सी definition थी बहुत ही simple simple सामने example यहां पर दिया है अच्छा मैं आप लोगों से वादा कर चुका हूँ कि मैं आपको formula और chemical equation बनाने का और learn करने का तरीका बताऊंगा जल्दी ही आपको हम बताएंगे ठीक है आप प्रेशान न हो करिएगा अब आप बात करेंगे किसकी रेक्शन की रेडाक्स की देखिए समझी का रेडाक्स को थोड़ा मैं explain करता हूं रेडाक्स जो है इसको हम लोग रेडाक्शन कर लेते हैं और प्लस में ऑक्सीडेशन ध्याद समझे जो रेडाक्शन है इसका मतलब यह है कि ऐसा रेक्शन जिसमें ऑक्सीडेशन दोनों की प्रोसेस होती है एक ही रेक्शन में उस तरह के रेक्शन को हम क्या बोलेंगे रेडाक्स रेक्शन के नाम से जानते हैं देखिए यहां पर एक ग्यांबल जो है वह है क्या बोलेंगे रेडाक्शन रेक्शन है ना और यहां पर देखो एस टू जा आँ सलफर थहा सलफर ने लूज कर दिया उसको ईक हाइड़ोजन को left ह है इसको क्या बोलेंगे ऑक्षीडेशन रियाक्शन एक ही reaction में आपको reduction भी दिख रहा है, oxidation भी दिख रहा है, इसलिए हमारे सामने जो reaction लिखाए इस ट्रेंट्स को लोग भी बोलेंगे क्यों सा reaction, redox reaction बास समझ में आई, अगला example दिखे, CuO plus H2 gives out H2O plus Cu, अब देखों इस ट्रेंट्स यहाँ पर क्या हो रहा है, कापर के साथ oxygen थ यहाँ पर कौपर के साथ से oxygen हट गया है, तो कापर ने oxygen को lost किया है, इसलिए यहाँ पर कौन सा reaction हो जाएगा? और H2 था इसने क्या किया oxygen को add किया इसलिए यहां पर कौन सा reaction हो गया oxidation reaction हो गया है तो बहुत ही simple सा logic है जहां पर oxidation और reduction दोनों होगा उस तरह के reaction को हम क्या बोलेंगे redox reaction उसे redox को मैंने बोल दिया है कि यह reduction plus oxidation से मिल करके बना हुआ है तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को oxidation reaction, reduction reaction और redox reaction के बारे में बताया है यह सारी बातें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी अब इस सारी concept को आप लोग क्या करिए अपनी notes में note कर लिए और note करने के बाद द्रे द्रे इसको आप लोग learn करना start कर दीजिए बात समझ में आई अब मैं आप लोगों को एक छोटा साथ task देता हूँ उस task को आप लोग कंप्लीट करेंगे मुझे comment section में देख कर कि बताईए का हम जानना चाहते हैं कि आप oxidation, reduction और reduction को पहचान लिए हैं या नहीं पहचान लिए हैं तो ठीक है सांदार रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स वीडियो को साथ दब तक आपना ख्याल रखे